Hello friends, VFX magic channel में आप लोग का फिर से स्वागत है। तो हम लोग ने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था Nuke Interface के बारे में। तो आज भी हम लोग Nuke Interface के बारे में ही डिस्कस करेंगे, लेकिन थोड़ा सा और डीपली इसको डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे जो पहले फाइल मेन्यूज है तो उसमें हम लोग चीज़ देखेंगे क्या क्या हमें मिलता है, लेकिन सब चीज़ें हम लोग डिटेल में बात नहीं करेंगे, जो यूजुअली यूज़ होता है वही चीज़ हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये वाला जो अपना नोड ग्राफ है, नोड ग्राफ में थोड़ा सा चीज़ें हम लोग देखते हैं। पहले हम लोग एक फुटेज इंपोर्ट करते हैं। तो फुटेज इंपोर्ट करने के लिए मैंने जैसे लास्ट टाइम बोला था, आर प्रेस करके हम लोग कोई भी चीज़ इंपोर्ट कर सकते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमें जो फाइल पाथ है पहले इसको सिलेक्ट करना पड़ता है। तो फाइल पाथ मैं सिलेक्ट कर लूँगा। तो देखिए यहाँ पे मेरे सर बहुत सारे फुटेज है, तो फुटेज एक मैं यहाँ पे ले लूँगा। तो इसका जो पाथ है यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है और यहाँ पे रॉ फुटेज के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारा फुटेज है, तो ये मुझे अभी सिलेक्ट करना है। तो इसको कैसे सिलेक्ट कर सकते हैं, पहले एक जैसे मैं सिलेक्ट करूँगा और ओपन हिट करूँगा तो यहाँ पे ये फाइल अपने आप आ जाता है। तो देखिए ये जो फाइल है ये मेरा आ चुका है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एस प्रेस करके इसका प्रोजेक्ट सेटिंग में जाना है और सबसे पहले इसको वन कर दूंगा और यहाँ पे जाके प्रोजेक्ट सेटिंग जो है तो प्रोजेक्ट सेटिंग हमें मैच करना है यहाँ पे जाके। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑलरेडी मैच है 1080, तो 1920 1080 ये यहाँ पे मैच होना चाहिए, नहीं तो आपका प्रोजेक्ट सेटिंग पूरा गड़बड़ हो जाएगा। तो हमेशा ध्यान देना कि इसको पहले हमें सेट करना है। उसके बाद सबसे पहले देखते हैं कि फाइल के अंदर क्या मिलता है। फाइल में यहाँ पे बहुत सारे कॉमन चीज़ें हैं, जैसे कि हर सॉफ्टवेयर में मिलता है। न्यू कॉम्प है, ओपन कॉम्प है। तो न्यू कॉम्प जैसे करेंगे तो एक अलग सा विंडो ओपन हो जाएगा और ओपन कॉम्प में क्या करेंगे, कोई भी अपना न्यू ऑलरेडी सेव्ड अगर कुछ स्क्रिप्ट है एन के फाइल, तो उसको ओपन करने के लिए यहाँ पे बस ओपन करना है और जहाँ पे एन के फाइल है तो वहाँ पे सिलेक्ट करके बस ओपन हिट करना है, तो ये पूरा स्क्रिप्ट ओपन हो जाएगा। उसके बाद ये है क्लोज कॉम, सेव कॉम, ये सब बहुत ही कॉमन चीज़ है, हर सॉफ्टवेयर में आपको मिल जाएगा। और सेव एस अगर करना है तो नया एक वर्जन अगर सेव करना है, नया एक वर्जन सेव करना है तो यहाँ पे सेव कॉम्प एस कर सकते हैं, सेव न्यू कॉम वर्जन। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल आपने वर्जन 1 सेव कर लिया और हमें क्या करना है, यहाँ पे शॉर्टकट है ऑल्ट शिफ्ट प्लस ए। जैसे कि ऑल्ट शिफ्ट प्लस एस करेंगे तो एक वर्जन 1 हम लोग ने पहले सेव किया था तो वर्जन 2 अपने आप सेव हो जाएगा, एक हायर वर्जन सेव हो जाता है। उसके बाद आ गया इंसर्ट कॉम नोट। तो कोई भी आपका अगर गिज्मोस आपको इंसर्ट करना है तो गिज्मोस इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट कॉम नोट ओपन करना है।
तो इसको मैं अभी एक एग्जांपल के थ्रू दिखाता हूँ मैं। तो यहाँ पे मेरा कुछ गिज्मोज है, तो इसको अगर मुझे इंपोर्ट करना है अपना न्यूक में, तो मुझे क्या करना है, फाइल में जाना है और इंसर्ट कॉम्प नोड करना है और इसको मैंने उसका जो पाथ है इसके यहाँ पे डाल दिया और यहाँ पे जाने के बाद कोई भी जो नोड है उसको ओपन ऐसे करेंगे तो ये जो मेरा गिज्मोज है, तो ये गिज्मो मेरा यहाँ पे आ चुका है। तो गिज्मो के बारे में भी हम लोग बाद में बात करेंगे। उसके बाद आ गया इंसर्ट कॉम नोड हो गया। उसके बाद एक्सपोर्ट कॉम नोड, कोई भी कॉम नोड हो गया, फॉर एग्जांपल एक पेन नोड है तो ये मुझे किसी को देना है, तो इसको मैं सिलेक्ट करूंगा और सिलेक्ट करने के बाद एक्सपोर्ट कॉम नोड करूंगा और उसको बस मुझे सेव करना है। फॉर एग्जांपल एक सेट ऑफ नोड्स है, बहुत सारे नोड्स है मेरे पास और एक पूरा स्क्रिप्ट है, तो उसको अगर मुझे सेंड करना है किसी को तो पूरा एक ही साथ सिलेक्ट करेंगे और इसको as a export comp node select करने के बाद यहाँ पे बस सेव करना है। तो उसके बाद हमें उसको वो जो कॉम नोड स्क्रिप्ट रहेगा, मेरा एन के जो फाइल रहेगा वो हम किसी को भी शेयर कर सकते हैं। उसके बाद रन स्क्रिप्ट, रन स्क्रिप्ट और ये ओपन कॉम्प में एक छोटा सा डिफरेंस है। ये, ये जो रन स्क्रिप्ट है, ये रन स्क्रिप्ट में क्या करेगा, ये दूसरा नया विंडो ओपन नहीं करेगा, इसके अंदर ही जो अपना न्यूक फाइल है वो ओपन हो जाएगा। Comp info clear and quit, ये क्लियर एंड क्विट तो आपको पता ही होगा। क्लियर मतलब पूरा जो है क्लियर कर सकते हैं। तो मैं अभी क्लियर हो गया इंक्लूडिंग व्यूअर नोट, तो वन प्रेस कर दूंगा तो एक नया व्यूअर आ जाएगा और उसके बाद क्विट मतलब ये पूरा बंद ही हो जाएगा। उसके बाद एडिट में देखते हैं, एडिट में भी बहुत सारे कॉमन नोड, कॉमन ऑप्शन है, ये अनडू और ये सब आप अ, याद रख सकते हो। Copy, cup, cut, paste, duplicate, delete, clone, ये सब है, ये सब आप देख सकते हो। इसमें से सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो दो ऑप्शन है। एक तो प्रेफरेंसेस, प्रेफरेंस में जाके आप बहुत सारा सेटिंग चेंज कर सकते हो, ठीक है। और दूसरा जो है वो है प्रोजेक्ट सेटिंग, जो मैंने पहले भी ऑलरेडी बता चुका हूँ लास्ट वीडियो में प्रोजेक्ट सेटिंग कैसे करना है, और उसका जो शॉर्टकट है वो एस। उसके बाद आता है वर्क स्पेस, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वर्क स्पेस क्या है, मैं पहले एक फुटेज इंपोर्ट कर लेता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक फुटेज इंपोर्ट कर लिया और वर्क स्पेस और एक कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास अभी दो फुटेज है। तो अभी कभी-कभी क्या होता है कि मुझे एक जो ये मेरा, अ, ये है वर्क स्पेस है, इसको क्या बोलते हैं पहले वर्क स्पेस, राइट। तो ये मेरा काम का एरिया है, तो ये इसको बोलते हैं वर्क स्पेस। और वर्क स्पेस अलग-अलग वर्क स्पेस हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये बाय डिफॉल्ट कंपोजिटिंग में रहता है, तो अलग-अलग जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे सेटिंग चेंज हो गया। तो यहाँ पे व्यू आ गया और यहाँ पे मेरा नोड ग्राफ का, सॉरी यहाँ पे मेरा सेटिंग्स का आ गया और यहाँ पे मेरा नोड ग्राफ आ गया। तो यहाँ पे अलग-अलग व्यूअर है, तो व्यूअर में जाके हम लोग यहाँ पे सॉरी वर्क स्पेस में जाके यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं अलग-अलग। ये बहुत सारे हैं, एनिमेशन है तो ऐसा सिलेक्ट कर सकते हैं, फ्लोटिंग है। तो अगर आपको डिफ़ॉल्ट वाला चाहिए तो डिफ़ॉल्ट आइदर कंपोजिटिंग सिलेक्ट करेंगे तो नहीं तो रिस्टोर वर्क स्पेस करेंगे। अभी के लिए कंपोजिटिंग कर देंगे तो बाकी जो डिफ़ॉल्ट है तो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगा। और हम लोग अपना वर्क स्पेस बना के सेव वर्क स्पेस भी कर सकते हैं। उसके बाद आ गया व्यूअर। अभी अपने पास जो व्यूअर है एक ही व्यूअर है, मतलब एक ही यहाँ पे विंडो दिख रहा है व्यूइंग के लिए, राइट। तो इससे ज़्यादा हमें अगर व्यूअर चाहिए तो वो भी हम लोग क्रिएट कर सकते हैं। उसको कैसे करना है, व्यू में जाएंगे, न्यू कॉम व्यूअर करेंगे तो ये देखिए व्यूअर टू यहाँ पे एक आ चुका है। और ये कहाँ पे मिलेगा आपका, यहाँ पे एक व्यूअर वन था, ये व्यूअर टू आपको मिला। व्यूअर टू में हम लोगों ने कुछ भी कनेक्ट नहीं किया तो इसलिए कुछ दिखा नहीं रहा है, तो ये मैं यहाँ से कनेक्ट कर दूंगा। तो अभी देखिए व्यूअर टू में भी ये आ चुका है। तो ये आप जब कंपोजिटिंग, डीप कंपोजिटिंग करोगे तो ये व्यूअर टू का अहमियत आपको बिल्कुल पता चल जाएगा। नहीं तो फॉर एग्जांपल आप इवन छोटे-छोटे चीज़ें भी कर रहे हो, जैसे कि ग्रिड वॉर्प यूज़ कर रहे हो कभी, या कलर करेक्शन कर रहे हो, तो यहाँ पे दो व्यूअर का बहुत ज़्यादा यूजेस होता है। तो अभी के लिए व्यूअर टू मैं डिलीट कर दूंगा यहाँ से। उसके बाद रेंडर में आता है रेंडर प्रॉक्सी मोड। ये भी एक्चुअली रेंडर नहीं है, ये प्रॉक्सी मोड है। प्रॉक्सी मोड अलग चीज़ है। तो यहाँ से मैंने आप लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अगर आपका फुटेज का साइज क्या है, फुटेज का साइज 1920 1080 है, राइट। तो ये इसमें अगर प्ले करने के लिए आपको डिफिकल्टीज हो रहा है तो इसका सिर्फ हाफ पिक्सल में हम लोग सिर्फ व्यूइंग के लिए रख सकते हैं। तो इसको यहाँ से प्रॉक्सी मोड में प्ले करके देख सकते हैं। देखिए जैसे मैंने इसको क्लिक किया तो ये हाफ हो गया, हाफ पिक्सल, मतलब एग्जैक्टली 1920 1080 का हाफ हो चुका है, राइट। तो ये प्रॉक्सी मोड है, इसको यहाँ से भी हम लोग सिलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो ये यहाँ पे भी कंट्रोल पी प्रेस करके प्रॉक्सीमेट ऑन ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद render all right nodes. For example अपने पास दो, दो फुटेज है, राइट। तो यहाँ पे एक डब्ल्यू प्रेस करते हैं राइट नोड, और इसको एक डब्ल्यू प्रेस करते हैं राइट नोड। तो ये दोनों को ही एक साइड राइट करना है, मतलब इसका फाइनल आउटपुट दोनों ही एक ही साथ मेरे को चाहिए, तो दोनों सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे क्या है shortcut, render all right nodes, F five press करेंगे तो ये दोनों ही एक साथ रेंडर हो जाएगा। उसके बाद कोई भी एक सिलेक्टेड राइट नोड को मुझे राइट करना है, तो इसको मैं क्या करूँगा, राइट को सिलेक्ट करना है और उसका एफ सेवन, तो एफ सेवन जैसे प्रेस करूँगा तो एक ही राइट नोड, भले यहाँ पे दो राइट नोड है, तो जो मैंने सिलेक्ट किया है तो वो राइट नोड मेरा रेंडर हो जाएगा।
उसके बाद कैंसिल तो कैंसिल है, यहाँ आप कैंसिल कर सकते हैं राइट। और फ्लिप बुक सिलेक्टेड, ये फ्लिप बुक सिलेक्टेड क्या है, एक किस्म का रेंडर है, लेकिन फॉर एग्जांपल हमें यहाँ पे टू के या फोर के फुटेज प्ले कर रहे हैं, जो प्ले करने के लिए बहुत टाइम लग रहा है या फुल रेंडर भी नहीं हो रहा है यहाँ पे, आई मीन बफर नहीं हो रहा है, सॉरी बफर नहीं हो रहा है यहाँ पे, तो हमें क्या कर सकते हैं, यहाँ पे फ्लिप बुक रेंडर कर सकते हैं। फ्लिप बुक रेंडर क्या है, एक किस्म का रेंडर है, सिर्फ व्यूइंग के लिए है, ये फाइनल रेंडर नहीं है। और वो बस आपको दिखाएगा कि कितना, अ, कैसा हम लोग का आउटपुट अभी आया है। तो फ्लिप बुक जैसे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे बस फ्रेम रेंज देना है जो भी आपको देना है। और यहाँ भी अभी देखते हैं फ्रेम वन से फाइव, तो इसके बाद ओके हिट करना है। सॉरी, इसके लिए पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा आपको फुटेज को। फुटेज सिलेक्ट करने के बाद रेंडर फ्लिप बुक करेंगे, वन टू फाइव है फ्रेम, और ओके हिट करेंगे तो देखिए ये फाइव फ्रेम मेरा रेंडर हो चुका है फ्लिप बुक के लिए। ठीक है, ये फाइनल रेंडर नहीं है, आप फाइनल रेंडर मत समझ लेना, ये सिर्फ व्यूइंग के लिए है। तो यहाँ पे हमें फ्लिप बुक रेंडर ऐसे देखने को मिलता है, और इसको यहाँ से भी हम लोग रेंडर कर सकते हैं, फ्लिप बुक रेंडर यहाँ से। तो यहाँ से भी हम लोग फ्रेम रेंज देके यहाँ से भी सेम रेंडर हम लोग यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद ये हो गया कैची। तो कैची में क्या होता है, हर बार हम लोग जैसे कि ये बफर करेंगे फुटेज को, तो यहाँ पे बहुत सारे बफर फाइल बनता है, तो इसको अलग-अलग बफर को क्लीन करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलेगा। ये तो बफर रिपोर्ट है, हमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। क्लियर बफर, तो जो यहाँ पे बफर हो जाएगा वीडियो, तो ये बफर को क्लीन करने के लिए क्लियर बफर करना है। उसके बाद क्लीन डिस्क कैची, तो जो बफर फाइल अपना डिस्क में सेव होता है तो उसको क्लीन कर सकते हैं यहाँ पे। और क्लियर प्लेबैक कैची, जो प्लेबैक कैच फाइल्स है तो उसको भी हम लोग डिलीट कर सकते हैं, या सब ऑल टुगेदर यहाँ पे क्लियर ऑल कर देंगे तो सब क्लियर हो जाएगा, राइट। तो हेल्प तो हेल्प है। उसके बाद यहाँ पे और एक ऑप्शन आता है, ये तो मैं फ्लिप बुक रेंडर के बारे में बोल चुका हूँ। तो ये क्या है, कैप्चर डिस्क व्यूअर। तो फॉर एग्जांपल मैंने बहुत ही क्लोज लाके यहाँ पे ऐसे इतना पार्ट को मुझे अभी रेंडर करना है, मुझे पूरा फुल फुटेज को या फुल फ्रेम को रेंडर नहीं करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कैप्चर डिस्क व्यूअर करना है। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करूँगा, फॉर एग्जांपल अभी फाइव फ्रेम कर देते हैं सिर्फ देखने के लिए अभी के लिए, ओके हिट करना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने जूम करके यहाँ पे क्योंकि हिट किया था रेंडर के लिए, तो यहाँ पे सिर्फ इतना ही जूम पार्ट को यहाँ पे रेंडर होते हुए आपको मिल जाएगा। तो ये भी चेकिंग के लिए बहुत बढ़िया है। आपका अगर यहाँ पे बफर नहीं हो रहा है तो यहाँ से आप सिलेक्ट करके देख सकते हो। उसके बाद एक स्क्रिप्ट देख लेते हैं। तो ये पहले दो डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद हम लोग देखेंगे कुछ नोट्स, नोट्स और गिज्मो। ये गिज्मो और नोट्स के बारे में थोड़ा सा हम लोग जानेंगे। तो नोट्स तो हो गया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप जाओगे तो यहाँ पे बहुत सारे नोड मिलेगा, राइट। मैं पहले ऑलरेडी बता चुका हूँ। फॉर एग्जांपल ब्लर नोड हो गया, तो इसका भी जो पॉपुलर नोड्स हम लोग बहुत ही फ्रीक्वेंटली यूज़ करते हैं तो उनका शॉर्टकट यहाँ पे आपको साइड में दिया हुआ है। तो कलर करेक्शन का सी, ग्रेड का जी, सभी नोड का ये शॉर्टकट नहीं है, लेकिन बहुत ही जो कॉमनली यूज होता है नोड तो उनका एक शॉर्टकट यहाँ पे दिया हुआ है। और ये जो सी जी है शॉर्टकट है, सिर्फ ये नोड ग्राफ एरिया में ही आपको प्रेस करोगे तभी आएगा। इसके ऊपर प्रेस करोगे सी या ग्री तो अलग ही उसका मीनिंग होता है और यहाँ पे नोड नहीं आता है, मतलब व्यूअर, व्यूअर पार्ट के ऊपर अगर आप टाइप करोगे तो नहीं आएगा, राइट। तो देखिए ये एक न्यूक का डिफॉल्ट नोड है, राइट। तो इसको हमें कैसे पता चलेगा कि ये न्यूक का डिफॉल्ट है कि नहीं, तो इसको भी मैं बताऊंगा। इससे पहले मैं एक गिज्मो, अ, यहाँ पे इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो गिज्मो इंस्टॉल करने के लिए मैं पहले ही बताया था कि मुझे क्या करना है, इंसर्ट कॉम नोड करेंगे और एक यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। तो ये गिज्मोज है, इसका पाथ कॉपी कर लेता हूँ। तो देखिए फॉर एग्जांपल ये पी एफ एक्स ग्रेन है, राइट। इसको सिलेक्ट किया मैंने, ओपन किया, तो देखिए इसके ठीक नीचे, क्योंकि ये नोड सिलेक्ट था इसलिए यहाँ पे कनेक्ट होके आ रहा है पी एफ एक्स ग्रेन। उसके बाद और एक मैं नोड लेता हूँ आई बी के गिज्मो और यहाँ पे आई बी के कलर। हाँ, तो ये तीनों नोड का शेप अलग-अलग है। यहाँ पे आप देखोगे तो शेप अलग-अलग है। ये जो है मैंने ब्लर लिया है तो ये पूरा स्क्वायर इसमें आता है, राइट। लेकिन ये देखिए ये इसमें दोनों साइड में एक, अ, कोन है। और ये जो है आई बी के गिज्मो, इसका नाम गिज्मो है लेकिन इसका एक साइड स्ट्रेट है और एक साइड इसका कोन है। तो ये चारों शेप का मीनिंग क्या है ये आपको जानना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पे आप कोई भी नोट देखोगे जि-, जिसका चारों साइड स्क्वायर इस है तो आपको पता लग जाएगा ये न्यूक का डिफॉल्ट नोड है, ये कोई गिज्मोज नहीं है, राइट। लेकिन तो ये भी तो आईबी के गिज्मो और आईबी का कलर, ये भी तो न्यूक का डिफॉल्ट, अ, नोड ही है, लेकिन इसका एक साइड ऐसे कोनिकल क्यों है? तो इसके पीछे बहुत एक, अ, पुराना स्टोरी है। तो वो क्या है कि आप न्यू, अ, यूट्यूब में सर्च करोगे Steve Wrights, Steve Wright sir ने, स्टीव राइट्स सर के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। तो वो है वर्ल्ड का बहुत ही एक फेमस हस्ती और उन्होंने बहुत सालों से न्यूक के ऊपर बहुत ही अच्छा नॉलेज रखते हैं और वर्ल्ड वाइड वो एजुकेटर है एक बेसिकली, और वो बहुत सारे न्यूक का ट्यूटोरियल रिलीज करते हैं या वो एजुकेट करते हैं बहुत लोगों को। तो उन्होंने ही न्यूक को बोला है कि दो जो नोड है उन्होंने ये क्रिएट किया है और न्यूक को बोला है कि आ, मतलब फाउंडरी को बोला है कि ये दो नोड जो है उसको ऐड करना है। तो वो ये जो नोड है न्यूक जब पहले बना था तब ये नोड ऐड नहीं किया गया था, ये बाद में ऐड किया गया है उनके रिक्वेस्ट से। और जब फाउंड्री को भी लगा ये दो नोड जो है मतलब दो गिज्मोस है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो ये हमेशा के लिए यहाँ पे ऐड कर दिया गया। तो इसीलिए इसका शेप जो है ये भले गिज्मो है तो इसको इसका जो शेप है थोड़ा सा अलग है। और एक गिज्मो क्या है, गिज्मो एक्चुअली एक सेट ऑफ नोड्स है, बहुत अलग-अलग किस्म का नोड्स का एक कॉम्बिनेशन रहता है, मतलब एक ग्रुप रहता है, तो जिसको हम लोग तोड़ के देख भी सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको मैं वन कर दूंगा और ये मेरा गिज्मोस है, राइट। तो इस, इसके अंदर क्या नोड है तो ये हम लोग देख सकते हैं। इसको कैसे देख सकते हैं, यहाँ पे एक, जैसे मैं यहाँ पे गिज्मो क्लिक करूंगा, यहाँ पे सेटिंग में जाना है, एस में प्रेस करेंगे, यहाँ पे एस एक छोटा सा एस दिखाई देगा, show the internal structure of this group node. तो जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए इसके अंदर जो भी नोड्स है तो हमें सब यहाँ पे पता चल जाएगा। तो इसको यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नोड ग्राफ है, कर्व एडिटर, डोप शीट और यहाँ पे PFX grain node graph. तो ये पीएफएक्स नोड जो ग्रेन जो है सिर्फ उसका ही नोड ग्राफ अलग से यह ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे भी हम लोगों को कभी अगर चेंज करना पड़ता है, हालांकि गिज्मोज में करना नहीं चाहिए, तो अगर इन केस आपको कुछ चेंज करना है यहाँ पे चेंज करके आ, रख सकते हो। तो या इसका जो अपना फ्लो चार्ट है वो देखने के लिए यहाँ पे अंदर आके देख सकते हो कि कैसे एग्जैक्टली ये नो जो गिज्मो है वो काम कर रहा है। तो इसको मैं क्लोज कर दूंगा। तो नोड ग्राफ में आते हैं, तो देखिए, तो आपको आई थिंक पता चल गया होगा नोड ग्राफ, आई मीन एक गिज्मो और न्यूक का इनबिल्ट गिज्मो और न्यूक का डिफॉल्ट नोड के बारे में और कैसा दिखता है, क्यों उसका शेप ऐसा होता है। तो और स्टूडियोज में अलग-अलग गिज्मोस भी यूज होता है, तो उसका भी शेप अलग रहेगा। फॉर एग्जांपल एक नोड रहे तो ऊपर ऐसे स्ट्रेट रहेगा, लेकिन नीचे उसका शेप थोड़ा सा अलग हो सकता है। तो वो भी अपने मन से आ, मतलब कोई कंपनी अगर एडिट करता है तो वैसे भी गिज्मो हमें कभी-कभी देखने के लिए मिलता है। तो अलग-अलग किस्म का गिज्मो भी हमें देखने के लिए मिल सकता है।
तो ये तो हो गया गिज्मो और नोड्स के बारे में। उसके बाद हम लोग देखते हैं एक स्क्रिप्ट, इसको क्लोज कर देते हैं। तो फाइल में जाएंगे तो ओपन रिसेंट कॉम्प, तो ये मैं पहले ओपन कर चुका था तो इसलिए फाइल ओपन रिसेंट कॉम्प से मैं ये ओपन कर लूँगा। तो ये मेरा पुराना एक यूट्यूब वीडियो का स्क्रिप्ट है, तो ये हम लोग पहले देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे मेरा इनपुट लिया है, तो कोई भी इनपुट है तो उसके पीछे हमेशा आप ट्राई करो एक बैकड्रॉप डालने के लिए। तो ये बैकड्रॉप डालने के लिए क्या है, आप यहाँ से भी बैकड्रॉप ले सकते हो, नहीं तो कोई भी नोड अगर ऐसे सिलेक्ट करोगे, फॉर एग्जांपल इस ये कैमरा है, कैमरा के पीछे मुझे एक बैकड्रॉप डालना है, टैब प्रेस करना है और बी ए सी जैसे टाइप करेंगे तो ये देखिए आ जाएगा। तो एरो बटन से वो up and down arrow button से इसको सिलेक्ट करेंगे और एंटर कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए ये बैकड्रॉप आ चुका है। तो जैसे मैंने बैकड्रॉप डाला है तो यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको कुछ भी डालना है, C A M for example cam डालना है तो कैम डालेंगे। यहाँ पे आपको साइज वगैरह चेंज कर सकते हो, बहुत सारे ऑप्शन है, कलर चेंज कर सकते हो, यहाँ पे जाके कलर चेंज कर सकते हो, आपको दूसरा कुछ कलर चाहिए तो ऐसे कलर चेंज कर सकते हो। तो देखिए इसको लेकिन मैं जैसे सिलेक्ट करूंगा ये कैम जो है इसके साथ ही अभी मूव करेगा, इसके साथ ही अभी मूव करेगा। लेकिन आपको मान लीजिए कि सिर्फ बैकड्रॉप को मूव करना है और मुझे कैमरा को मूव नहीं करना है, तो हमें क्या करना है, सिर्फ बैकड्रॉप को मूव करना है तो कंट्रोल प्रेस करना है और कंट्रोल प्रेस करके इसको मैं मूव कर सकता हूँ जहाँ पे भी मेरे को मूव करना है। तो ये है बैकड्रॉप का यूज़। उसके बाद मेरा देखिए स्क्रिप्ट, तो स्क्रिप्ट में मैंने क्या किया है, एक कैमरा यूज़ किया। तो हालांकि मैक्सिमम शॉट में एक ही कैमरा यूज़ करके अपना काम हो जाता है, और ट्राई करना कि एक ही कैमरा यूज़ करना है, क्योंकि कैमरा जो नोड है ये ये काफ़ी हैवी नोड है, तो उसको हमेशा एक ही नोड यूज़ करना चाहिए। लेकिन कभी-कभी अगर आपको ज़रूरत पड़ता है तो एक से ज़्यादा कैमरा भी यूज़ कर सकते हो, ऐसा कुछ हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। दूसरी बात है, आपका जो फ्लो चार्ट है उसको बहुत ही क्लीन करके रखना है, ताकि आपका स्क्रिप्ट अगर कोई भी उठा के दूसरा बंदा काम कर रहा है तो उसको समझ में आना चाहिए कि कैसे मैंने मेरा फ्लो चार्ट गया है और मैंने इसमें क्या-क्या काम किया है। फॉर एग्जांपल ये मैंने बीजी का काम किया है, उसके बाद ब्रोकन स्टैचू है, स्क्रीन राइट वॉल वॉल है। तो ये सब ऐसे बैकड्रॉप जैसे डालोगे तो समझ में आएगा कि कैसे मैंने उसको काम किया है। दूसरी बात है, यहाँ पे देखते हैं इंटरफे अपना नोड ग्राफ का जो इंटरफेस है तो इसमें देखते हैं। तो ये नोड ग्राफ के साइड में आप देखोगे कि एक छोटा सा बॉक्स बना रहता है, राइट। तो ये क्या है, तो ये आपका जो स्क्रिप्ट है इसका ही एक छोटा सा ये विजुअल रिप्रेजेंटेशन बोल सकते हैं हम लोग। तो यहाँ पे जाके हम लोग इसका जो बॉक्स है इसको थोड़ा बड़ा कर सकते हैं ऐसे। तो यहाँ पे जाके ऐसे चेंज कर सकते हो आप। और यहाँ पे अगर आपका स्क्रिप्ट बहुत ज़्यादा बड़ा है तो यहाँ पे जाके ऐसे कंट्रोल कर सकते हो कि देख सकते हो कि है कैसे, कहाँ कहाँ पे अपना स्क्रिप्ट गया है। उसके बाद क्या हो गया, फॉर एग्जांपल हम लोग ने गलती से बहुत ज़्यादा जूम कर दिया और ये भी काफ़ी छोटा है ये। उसके बाद अभी आपको ढूंढने के लिए यहाँ पे दिक्कत हो रहा है फॉर एग्जांपल, तो सिर्फ क्या करना है, एफ प्रेस करना है। तो ये जो स्क्रिप्ट है जहाँ पे भी रहेगा तो अपने आप अपने सामने आ जाएगा। उसके बाद मैं कुछ, तो ये मेरे, मेरे पास तीन अलग-अलग फुटेज है, ठीक है। तो तीनों अलग-अलग से रैंडम से मैंने लिया है, रैंडमली लिया है। तो ये अलग-अलग, अ, प्लेस में है, तो उसको मैं सेट करने के लिए सिलेक्ट करना है और एल प्रेस करेंगे तो एल जैसे प्रेस करेंगे ये एक ही लाइन पे आ जाएगा। तो ये सब शॉर्टकट है, तो ये शॉर्टकट आपको जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद एक फुटेज रीड करते हैं। तो जैसे हम लोग को एक फुटेज रीड करेंगे तो यहाँ पे मैं फुटेज का पाथ सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फुटेज का पाथ सिलेक्ट कर लिया, फुटेज के अंदर चला गया। तो यहाँ पे आपको देख पा रहे हो कि बहुत सारे अलग-अलग फुटेज है, राइट। तो, तो हमें फॉर एग्जांपल एक ही साथ बहुत सारे फुटेज सिलेक्ट करना है, लेकिन हमें एक ही बार में करना है, सिलेक्ट करना है, तो कैसे करेंगे? तो ये फॉर एग्जांपल मेरा एक रनिंग गर्ल 2 है, तो यहाँ पे मैं देखूंगा इनपुट, तो मैंने पहले एक इनपुट सिलेक्ट कर लिया और इसको मैं क्या करूंगा, अभी ओपन नहीं करूंगा। ओपन जैसे करूंगा तो यहाँ पे सीधा आ जाएगा, फिर से मुझे ओपन करना है। नहीं तो अगर मुझे एक ही साथ दो चार फाइल मुझे सिलेक्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, ये सिलेक्ट करूंगा, उसके बाद नेक्स्ट में जाऊंगा। उसके बाद जैसे मैंने नेक्स्ट में जाऊंगा तो ये ग्रे हो गया, आप देखिए, तो मतलब ये मेरा ऑलरेडी सिलेक्टेड है। उसके बाद मैं नेक्स्ट जाऊंगा और बैक जाऊंगा यहाँ से जाके और कोई भी एक सिलेक्ट कर लूंगा। फॉर एग्जांपल ये एम पी फोर है तो एम पी फोर भी सपोर्ट करता है, तो ये भी मैं सिलेक्ट कर लूंगा नेक्स्ट करके। जैसे मैंने नेक्स्ट किया है तो ये भी सिलेक्ट हो चुका है। और उसके बाद और एक सिलेक्ट करूंगा और उसके बाद भी इस बार नेक्स्ट नहीं करूंगा, इस बार क्या करूंगा ओपन। तो ये मैंने तीन फाइल मैंने सिलेक्ट किया है। तो ये तीन फाइल एक ही साथ में सिलेक्ट करने के लिए ये बस ओपन करना है। तो देखिए ये तीन फाइल अलग-अलग फाइल है, तो तीन फाइल एक ही साथ आ चुका है। उसके बाद फिर से रीड करते हैं। तो मैंने लास्ट वीडियो में जैसे बोला था, ये सीक्वेंस टैब जो है ये सिलेक्ट होना चाहिए। सीक्वेंस टैब अगर सिलेक्ट नहीं है तो यहाँ पे देखिए 36 टू 140 फ्रेम्स है। अगर सीक्वेंस सिलेक्ट नहीं है तो ऐसे एक एक फ्रेम यहाँ पे दिखाई देगा। तो ये सीक्वेंस टैब जो है सिलेक्ट होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे एक एडिट ऑप्शन आ रहा है, राइट। तो ये एडिट क्या है इसका मीनिंग, तो फॉर एग्जांपल हमें जैसे ही मैं कोई भी फाइल ओपन करना चाहता हूँ, हर बार फॉर एग्जांपल मुझे एक ही फोल्डर, ये जो रॉ फुटेज है, ये रॉ फुटेज का फोल्डर यहाँ पे हमें शो करना चाहिए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एडिट में जाके ऐड कर दूंगा ये रॉ फुटेज नाम का फोल्डर। तो हमेशा जैसे कि यहाँ पे ये रेफरेंस कुछ फोल्डर्स दिखा रहा है, तो यहाँ पे मुझे ये फोल्डर देखना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये भी आप एडिट करके एक बार देख सकते हो। तो लास्ट टाइम हम लोग ने डिस्कस किया था नोड ग्राफ, कर्व एडिटर और डोप शीट के बारे में। तो कर्व एडिटर और डोप शीट एग्जैक्टली कैसा दिखता है इसके बारे में भी हम लोग पहले देख लेते हैं। तो ये पहला कैमरा है जिसमें हमें एनिमेशन मिला है, तो इसके लिए ही ये कर्व एडिटर या डोप शीट हम लोग यूज करके देख सकते हैं। तो पहले देखते हैं कर्व एडिटर। तो देखिए कर्व एडिटर में जैसे जाएंगे तो कर्व जो है अपना कैमरा का कर्व है, तो एक्स वाई जी अलग अलग एक्सिस में, तो ये सब ऐसे दिखाई देगा। तो फॉर एग्जांपल हमें एक्स और वाई जी में अलग अलग जो कर्व है तो उसको हमें एडिट करना है। तो मैं क्या करूँगा, एक्स में जाऊँगा, उसके बाद मैंने एक्स में कुछ फ्रेम सिलेक्ट किया, कंट्रोल ए प्रेस करना है, उसके बाद एफ प्रेस करना है। तो देखिए ये जो पूरा एक्स एक्सिस में जो इंफॉर्मेशन है, अपना डेटा है, तो ये हमें मिल चुका है। उसके बाद अगर इसको कहीं पे हमें स्मूथ करना है तो हम लोग स्मूथ कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। एडिट में जाके यहाँ पे फिल्टर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। फिल्टर में जाएंगे तो यहाँ पे फिल्टर वगैरह कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद वाई में जाना है, वाई में पूरा अगर कर्व को देखना है तो कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, मतलब पूरा सिलेक्ट हो गया, और एफ प्रेस करेंगे तो ये देखिए पूरा ये अपना ग्राफ मिल जाता है। उसके बाद जी में भी वही है, पूरा ऐसे थोड़ा सा सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए और एफ, तो पूरा कर्व अपने को मिल जाता है देखने के लिए। तो वैसे ही डोप शीट में हम लोग जाके देख सकते हैं। डोप शीट में मैं जैसे बोला कि लेयर रिप्रेजेंटेशन है, तो ये जो मेरा कीज है एक्स वाई जी में, तो ये देखिए जैसे मैं सिलेक्ट करूंगा तो ये येलो हो रहा है, राइट। तो मतलब ये एक्स वाई जी का अलग-अलग यहाँ पे की फ्रेम्स है। तो ये जैसे मैंने फॉर एग्जांपल ये कौन सा नंबर फ्रेम में है, ये 220 नंबर फ्रेम का एक एक्स वैल्यू या जी में कोई भी एक मेरे को की डिलीट करना है। फॉर एग्जांपल ये वाला सिलेक्ट किया और शिफ्ट प्रेस करूंगा तो दूसरा सिलेक्ट हो गया, मतलब एक्स एंड वाई में ये टू वन सेवन नंबर फ्रेम का एक दो मैंने की सिलेक्ट किया और उसको मैं पर्टिकुलर वो की फ्रेम को मैं एडिट कर सकता हूँ यहाँ से। तो ये काफ़ी बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है न्यूक में, तो वो जाके आप बिल्कुल सिलेक्ट चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे भी जाके फिल्टर वगैरह यहाँ पे बहुत कुछ हम लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों आगे जितने भी वीडियोस आएगा तो उसमें मैं और डिटेल में ये सब चीज़ें बताऊंगा। तो Nuke Interface के लिए बस यही दो वीडियो था। तो Nuke Interface से रिलेटेड कुछ भी आपको अगर डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में डालिए, तो मैं आपको ज़रूर हेल्प करने के लिए ट्राई करूँगा। और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, और आप मेरी चैनल में अगर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.